नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परी दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक बहद ही महतोपून जानकारियों को ले करके जहां दोस्तों अक्सर आप देखते हैं कि हमारी लाइफ में सबसे बड़ा प्रोब्लिम क्या होता है जब हमारे बाल जहडने लगते हैं तो हमें समझ में नहीं आता है कि इनको कंट्रोल कैसे करना है फिर इसी उहापोह में हम कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स भी अपने हैर्स पे यूज कर लेते हैं जिनकी वज़ा से फायदा होने की बजाए लौस होने लगता है और हमारा हेर फॉल होने लगता है कई लोगों के बाल रुखे हो जाते हैं यानि कि तूटते हैं बहुत ज़्यादा जढने लगते हैं उनको प्रोब्लिम होती है नहीं समझ में आता है कि इसमें क्या करें और सही दवा क्या होगी इसके लिए तो आज हम इसी से रिलेटेड आज ओश्रधी लेकर के आए हैं जो कि घरेलू ओश्रधी है अगर आप इसका प्रियोग करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके बाल नेचुरली ढंग से हेल्दी और ग्लोविंग हो जाएंगे इसके साथ नेचुरल कलर में भी आ जाएंगे उ जल्दी बाल जो भी होता है उसके लिए प्रोटीन बहुत जरूरी होता है हमारे शरीर में क्योंकि बाल जो है प्रोटीन उनको बहुत ज्यादा मातरा में चाहिए होती है तो इसलिए आज हम आप सभी के लिए ये औश्रधी लाए हैं इसमें आपको चाहिए होगा तोरई क करना क्या है आपको विधी पे धिःान दीजें धंग से, करना कि आपको कि तुरई के छोटे-छोटे टुकड़े कर लेने हैं, आपको बिना छिलका उतारें उसको, क्योवल धोना है पानी में आपको, और उसको छोटे-छोटे टुकड़े में घराट लेना है, फिर इन टुकडों को आपको सुखा देना है जब यह अच्छे से सूख जाएं अच्छे से इनको कुटिये और पेश्ट सा बना लीजिए यानि कि तब इसका चून बना लीजिए इस चून को आप नारियल ओयल में मिला करके एक शीशी में बंद करके चार दिनों तक के लिए रख दीजिए शीशी में बंद कीजिए चार दिन रहने दीजिए नारियल का वेल इतना डालना है कि उसमें ये आराम से जो चून आपने डाला वो भींग जाए गिला हो जाए इसके बाद आपको क्या करना है चार दिन बाद इस मिश्टन को आपको निकालना है और पानी मे ध्यान रखें कि आपको फिंगर से मालिश करनी है आपको बालों को ऐसे क्योंकि बेजान बाल हैं अगर आप ऐसे रगड़ेंगे हतेलियों से तो वो तूटने लगेंगे इसलिए आपको हलके हाथों से फिंगर से बालों की मालिश करनी है जिसकी वज़ा से बाल तूटेंगे बालों के अलावा आँखों के लिए भी तोरई बहुत अच्छा होता है और बहुत सारे फायदे हमारे शरीर के लिए देता है तोरई तो आप तोरई का प्रियोग कर सकते हैं, खाने में भी जरूर इसका इस्तिमाल करें, हेयर का आपने ये ओयल बना ली है उसके लिए लेकिन इसके साथ साथ तोरई का आप सबजी के रूप में भी इस्तेमाल जरूर करें, खाने में इस्तेमाल करेंगे, तो इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, खास करके गर्मियों के मोसम में तो ये बेहधी फायदे मंद और लाफकारी सावित होता है आप सभी के लिए, तो दोस्त झाल